हाल दोस्तों बहुत बहुत स्वागत में चैनल पर मैं हूँ आपका ट्यूटर बिजेश दोस्तों प्रैक्टिस एट 3.4 का क्वेश्चन नंबर 4 करने जा रहे हैं बहुत क्यारफुली देखेगा कैसे करना है बने अख़चन लेटरियू में 27 रोस जाए तो मैं लिख लेता हूँ 27 अच्छे इसका इसका मतलब यह हुआ कि हमारा N वैल्यू 27 हुआ isn't it so number of rows मतलब n 27 रगए there are 20 seats अगर नहीं समझा n 27 कैसा है तो अभी आप पूरा question पढ़ोगा अपने आप समझ में आ जाएगा आपको there are 20 seats in first row first row में 20 seat है दूसरे रो में 22 seat है तीसरे रो में 24 seat है तो इसका मतलब हमार अपी बन रहा है दोस्तो लिखो इधर होगा अपी फॉर्म डेस अपी फॉर्म डेस 20,22,24 डॉट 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 यह अपना अपी फॉर्म हो रहा है वो बोला भी है and so on finding number of seats in the 15th row so यह 1st row में seats है इस 2nd row में seats है इस 3rd row में seats है उसमें क्या बोला है T15 निकाल दे 15th row में कितने seats है निकाल दे 15th row में कितने seats है निकाल दे निकाल दिया मैं नोटेशन दे दिया T15 कितना हो निकालना ने है ठीक है ना and also find how many total seats are there in the auditory और ही auditoryum में कितने seats है तो हमें निकालना है S27 रोसो समाझ में आया है मैंने किस तरीके से data interpret किया है बहुत जहां से समझना ठीक है ना अभी सबसे पहले target किया हमें सबसे पहले लिखना है A equal to 20 D equal to 22 minus 20 which is equal to 2 और सबसे पहले target किया है मेरा T15 निकालना so nth term is given by Tn equal to A plus N minus 1 into D so therefore T15 equal to A is what 20 plus 15 minus 1 into D what is the 2 this is 20 plus 14 into 2 so this is equal to 20 plus 28 so this is 48 so number of seats in the 15th row are 48 so therefore number of seat in 15th row are 48 ठीक है number of seat in 15th row are 48 ये तो आगया आपका अब how many seats are there in the auditorium इसके लिए आपको निकालना है S27 so sum of N terms is given by S27 equal to 27 upon 2 2 A plus N minus 1 into D मतलब 26 into D समझाँ दोस्तों इसको समर्लों अच्छे से तो ठीक है S27 का ऐसा लिखा हमने formula अब पता करना है सारे के सारे values क्या है 27 upon 2 2 into A what is A 20 so 2 into 20 plus 26 into D 2 ठीक है D का value हमारा 2 है so this is equal to 27 upon 2 2 common ले रहा दोनों मेंसे तो इसस इंटो 2 बच्छा कितना 20 plus 26 इंटो 2 cancel हो गया तो अपना बच्छा 27 into 26 plus 20 46 so 27 into 46 का value आया है आपका 1 2 4 2 ठीक है so how many seats are there in the auditorium 1242 so therefore there are 1242 seats in the auditorium ठीक है दोस्तों यह आपका final answer था so I hope यह वीडियो आपको समझ में आये होगा फिर भी कुछ doubt होगा तो आप मुझे comment section में लिखके communicate करें मैं try करूंग आपके doubt solve करने का तो अगले वीडियो में मिलते हैं फिफ्ट सम करेंगे हैं लेकिन प्लीज आप मेरा चैनल subscribe का ना मत भूले share करें अपने दोस्तों के साथ और हाँ आप मुझे facebook पे भी follow कर सकते thanks a lot for watching do take care of yourself bye bye